हेलो दोस्तों, again welcome to another video. आज के video में हम जानेंगे कि पानी को कैसे ड्रॉ किया जाता है। पानी को ड्रॉ करने का सबसे बड़ा मेन जो चैलेंज है वो होता है कि पानी की ट्रांसपेरेंसी, then पानी में पड़ने वाले रिफ्लेक्शंस और हाइलाइट्स। पिछली दो video में मैंने आपको बताया कि स्काई के ऊपर आप कैसे काम कर सकते हो। अगर आप स्काई के ऊपर एक और video चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स पे मुझे बता सकते हो। It's my personal thought कि वाटर कलर में पानी को निकालना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है और चीज़ों के मुकाबले। इसमें तीन मेन फैक्टर्स होते हैं जो कुछ इस तरह से है। पहला होता है पानी की ट्रांसपेरेंसी। पानी ट्रांसपेरेंट होता है और उसके अंदर की चीज़ें जो है वो हमको ईजीली दिखाई देती हैं। दूसरा जो फैक्टर होता है वो होता है रिफ्लेक्शंस। पानी के आसपास की चीज़ों के reflection पानी पे बनते हैं जिन्हें हमें ड्रॉ करना पड़ता है। एंड जो तीसरी चीज़ है वो होता है हाइलाइट्स। जो स्काई का reflection पानी पे बनता है तो वो एकदम वाइट पोर्शन जो है पानी में छोड़ देता है। तो आज जानेंगे हम कि हम इन तीन फैक्टर्स को अपने painting में कैसे निकाल सकते हैं। तो चलिए फटाफट से अपना स्केच कंप्लीट कर लेते हैं और आपसे मिलते हैं कलर पैलेट में। अब यहाँ से video थोड़ी फास्ट होने वाली है, तो सबसे पहले मैं अपने पूरे पेपर पे वाटर अप्लाई करता हूँ। एज you know कि पानी बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है। At first I go with the bright colours. इसमें मैंने ले रखा है परमानेंट ऑरेंज और हल्का सा गम्बोज ह्यू। क्योंकि ये पहली वॉश है तो इसमें मैं कलर के मोस्टली जितने हो सकते हैं उतने ट्रांजिशंस अप्लाई करूँगा। बट ध्यान रहे ये ट्रांजिशंस कलर स्कीम के अकॉर्डिंग ही होने चाहिए। इसमें कोई ऐसा कलर यूज़ ना कीजिए जिससे कि आपकी painting बहुत ही अलग दिखने लगे। And the second tone I am using, इसमें कोबाल्ट ब्लू और क्रिम्सन लेक का मिक्सचर बना हुआ है और ये आपको हल्का सा जो वॉयलेट कलर है उसका टोन बनाकर देता है। Don't be afraid of using colours in first wash. अगर आप यहाँ पर गलती कर भी देते हैं तो आप उसे ओवरलैप कर सकते हैं। तो आज का जो सिनेरियो है वो है एक नदी का, और नदी बहती हुई नदी में एक छोटा सा जो पॉन्ड बना हुआ है उसका जो है लैंडस्केप आज हम बना रहे हैं। ग्रास के लिए आपको यूज़ करना है सैप ग्रीन और ऑरेंज कलर, या फिर आप सैप ग्रीन में मिला सकते हैं बर्न शाइना। बर्न शाइना के साथ साथ अगर आपको डेप्थ भी चाहिए तो आप उसमें मिला सकते हैं कोबाल्ट ब्लू और Prussian blue. The paper is still wet और मुझे गीले पेपर का जो इफ़ेक्ट होता है वो बहुत ही ज़्यादा पसंद है, तो मैं पहली जो लेयर है उस पर कोशिश करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा कलर जो है अप्लाई कर पाऊँ।
और ऐसा इसलिए क्योंकि एक बार आपका फर्स्ट लेयर सूख जाए, then उसके बाद आप इस टाइप का इफ़ेक्ट चाह कर भी नहीं निकाल सकते। आप कितना ही मास्टर कर ले इस चीज़ को, बट पहली लेयर जैसा फ्रेश कलर आप सेकंड लेयर में नहीं निकाल सकते विथ ब्लरी इफ़ेक्ट। आपको पता है कि फर्स्ट लेयर का एक्चुअल यूज़ होता क्या है? जो पहली लेयर हम कभी भी अपनी painting में देते हैं, उसके बाद उस पर second layer, third layer, fourth layer, ऐसे करके हम उसको ओवरलैप करते रहते हैं। बट जो मोस्ट फ्रेश कलर होता है आपकी painting पे, वो हमेशा आपकी पहली लेयर का ही पेंट होता है। आप कभी ऑब्जर्व कीजिएगा इस चीज़ को। अब बारी आती है पानी की। तो आपने देखा होगा कि पानी हमें स्काई ब्लू कलर का दिखाई देता है, तो ऐसा क्यों होता है? क्या आपको इसके पीछे का रीज़न मालूम है? चलिए मैं बताता हूँ। इसका रीज़न है प्रकाश प्रकीर्णन, जिसे हम लाइट स्कैटरिंग भी कहते हैं। पानी पर सनलाइट पड़ते ही जो reflection लाइट होती है उसमें ब्लू कलर सबसे ज़्यादा स्कैटर होता है। इस कारण ही जो पानी का कलर है हमको ब्लू दिखाई देता है। तो अगली बार से अगर कोई आपको बोले कि ये स्काई का reflection है, तो आप उसको सही जवाब बताएंगे। स्टोन्स के कलर के लिए मैंने यूज़ किया है कोबाल्ट ब्लू और रेड कलर। अब मैं यहाँ पर रेड कलर इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि कई जो कलर्स के सेट होते हैं उसमें या तो आपको वर्मिलियन रेड मिलता है या फिर स्कारलेट रेड मिलता है। तो आपके पास जो रेड है आप उसको मिक्स करेंगे और आपको इस तरह का कलर जो है वो मिल जाएगा। वाटर की डार्क टोन के लिए आपको सिंपल जो पर्शियन ब्लू है उसमें विरिडियन को मिलाना है। विरिडियन और पर्शियन का मिक्सचर आपको एक एक्वा टिंट या फिर एक्वा कलर का एक डार्क टोन बना के देगा। पर पानी का कलर हर जगह एक तरह का नहीं होता है। आपने देखा होगा कि पानी में आपको उसके अंदर की जो बजरी होती है या रेत होती है वो आपको दिखाई पड़ती होगी, एंड जो पत्थर होते हैं उनका कलर भी आपको दिखाई देता है। तो इस जगह पर आप एक्वा शेड के साथ ऑरेंज कलर या फिर हल्का सा बर्न चाइना यूज़ करेंगे, जिससे पानी के अंदर की डायमेंशन जो है आपको दिखने लगेगी। और आपको हाईलाइट वाले पोर्शन के लिए वाइट पोर्शन भी छोड़ना है, क्योंकि एकदम जो आपका जो पेपर का वाइट है, ऐसा वाइट तो आपको वाइट कलर भी नहीं दे पाता। तो आपको बहुत ही सावधानी से पानी में काम करना है। तो अब हम चलते हैं पानी के आसपास बने हुए पत्थरों की तरफ। अब क्योंकि राइट साइड में जो है अभी धूप पड़ी हुई है, तो मैं वहाँ पर पर्पल कलर के साथ साथ थोड़ा सा ऑरेंज कलर जो है उसमें मिक्स कर रहा हूँ, ताकि एक हल्का सा वार्म टोन जो है आपको पत्थरों पर दिखाई दे। तो फटाफट से अपने स्टोन्स को अपनी जो सेकंड लेयर है उससे कवर करते हैं।
Then आप जब लेफ़्ट साइड में आ जाते हैं तो आपको सेम वही टोन का जो है डार्कर टोन बनाना है जो आपने इससे पहले उन पत्थरों पे यूज़ किया था। और यही स्टेप आपको पूरी painting पे अप्लाई करना है। आपने जो लाइटर टोन फर्स्ट में दिए हैं उन्हीं के डार्कर शेड्स आपको उसके ऊपर स्टेप वाइज अप्लाई करते रहने हैं। आप जितना ज़्यादा डार्क चाहते हैं आप उतने स्टेप्स में इसको डिवाइड कर सकते हैं, बट मैं मोस्टली 2 से 3 स्टेप्स में अपनी painting को कंप्लीट करने की कोशिश करता हूँ। अब आप लेफ़्ट साइड में देख सकते हैं कि जो बड़े दो पत्थर हैं उनके reflection जो है हम पानी में बना चुके हैं। किस तरीके से बनाए हैं आपने वीडियो में पीछे देखा है। इसी तरीके से हम जो राइट में पत्थर हैं छोटे छोटे दो, इनका भी reflection जो है क्रिएट करेंगे। अब क्योंकि पानी एक फ्लैट सरफेस तो है नहीं, उसमें वेव्स हैं, तो इसीलिए आपको ये रिफ्लेक्शंस आड़े टेढ़े बनाने हैं, जिस वजह से ये एकदम रियलिस्टिक जो है आपको इफेक्ट देगा। तो जल्दी जल्दी पानी की और डिटेलिंग्स को कंप्लीट करते हुए मैं बढ़ जाता हूँ पीछे बने हुए झाड़ियाँ और पेड़ की तरफ। पेड़ बनाने के लिए मोस्टली मैं 2 या 3 नंबर का ब्रश जो है यूज़ करता हूँ, क्योंकि इसके स्ट्रोक्स बहुत ही क्लियरली जो है निकल के आते हैं। आप भी कमेंट करके बताइए कि आप कौन सा ब्रश जो है यूज़ करते हो पेड़ या फिर पत्तियाँ बनाने के लिए। अभी आप देख सकते हैं कि ये थोड़ा सा ऑड लग रहा है, वो इसलिए क्योंकि ब्रांचेस के बाद इसके ऊपर इसकी थोड़ी बहुत पत्तियाँ आएंगी, जिससे इसकी सारी ब्रांचेस तो नहीं बट कुछ कुछ ब्रांचेस का एरिया जो है कवर हो जाएगा। सेम यही चीज़ मैं इसके आस पड़ोस की जो झाड़ियाँ और टहनियाँ निकली हुई हैं उन पर भी अप्लाई करता हूँ। क्योंकि ये तीसरा स्टेप है तो इसमें पत्तियाँ जो हैं ड्राई ब्रश टेक्निक से निकाली जाएंगी। ड्राई ब्रश में आपको बहुत ज़्यादा थिक कलर नहीं यूज़ करना पड़ता है। ये टेक्निक होती है आप किस तरह से ब्रश को जो है पेपर पे यूज़ करते हो। ड्राई ब्रश नाम सुनते ही लगता है कि हमें इसमें गाढ़ा गाढ़ा सा कलर यूज़ करना है या कलर की थिकनेस होनी चाहिए, बट उतनी ज़्यादा भी नहीं। अगर आप बहुत ज़्यादा थिक कलर लेंगे तो जो आपकी painting है उसमें वो थिक कलर बहुत ज़्यादा जो है कंट्रास्ट को एक्सप्रेस करेगा और जो व्यूअर की आई होती है वो एकदम से उस कंट्रास्ट पे ही पड़ती है। ड्राई ब्रश का फंडा कुछ और है। ड्राई ब्रश के लिए आप थिन कलर भी ले सकते हो, बट आपको ब्रश जो है उसको एकदम से पेपर में प्रेस करके ड्रैग करना है। ब्रश गीला होगा बट आपको लगना चाहिए कि वो ब्रश सूखा हुआ है। जब आप ब्रश को ड्राई ब्रश टेक्निक में ड्रैग करते हैं तो वो पेपर के टेक्सचर के साथ अपने कलर्स को छोड़ता है और एक बहुत ही खूबसूरत सा पैटर्न जो होता है वो आपको बनाकर देता है।
अगर इस तरह से सारी चीज़ें मैं एक ही वीडियो में बता दिया तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो थोड़ा सा ज्ञान छोड़ते हैं अगली वीडियो के लिए, और इस वीडियो को मैं कर रहा हूँ अब इससे ज़्यादा फास्ट फॉरवर्ड। एक्चुअल में ऐसी कोई बात नहीं है, वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाती है इसलिए मुझे इसको फास्ट फॉरवर्ड करना पड़ता है। और शायद बहुत ज़्यादा लंबी वीडियोस को देखना हमारे लिए एक काफ़ी बोरिंग काम भी होता है, क्योंकि मैं खुद ये चीज़ें एक्सपीरियंस करता हूँ। There are million of videos on YouTube, पर कोई भी वीडियो मेरे हिसाब से मुझे परफेक्ट नहीं लग पाती है, इसीलिए शायद मैं इस प्लेटफॉर्म पे आया हूँ। ट्यूटोरियल्स तो होते हैं बट या तो फिर वो खाली टाइम लैप्स होते हैं, या तो फिर डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन होता भी है तो वो किसी अदर लैंग्वेज में होता है, एक ईजी जो लैंग्वेज है हमको समझ में आ पाए उसमें नहीं होता, या फिर उसमें बहुत ही एक स्लो सा म्यूज़िक होता है जिसको देखते देखते सुनते सुनते हमें नींद आने लग जाती है। तो अगर आपको ये वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इन वीडियोस को आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। मैं मिलता हूं आपसे वाटर सीरीज़ की अगली वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।